नमस्कार दोस्तों, आज 15 नवंबर के लोहा अपडेट में फिर से स्वागत है। जी हां, कल 14 नवंबर के दिन में भारी गिरावट देखने को मिला, 1500 से लेकर 2000 रुपये पर टन में गिरावट था, लेकिन आज भी क्या कुछ गिरावट है दोस्तों। बात करें अगर पाइप में तो 1000 से लेकर 1400 रुपये आज गिरावट देखने को मिल रहा है। जी हाँ, वही बात करते हैं, आज शुरुआत इंगोट से करेंगे और इंगोट में भी अच्छा खासा गिरावट। तो चलिए जानते हैं कि इंगोट में जो भाव रहा आज के दिन में, रायपुर बयालीस हज़ार दो सौ पे है, दो सौ रुपये यहाँ पे हालांकि जरूर तेजी देखने को मिला, लेकिन लुधियाना में बात करें तो यहाँ पैंतालीस हज़ार दो सौ इंगोट प्राइस रहा और यहाँ भी दो सौ रुपये हालांकि तेजी है। लेकिन दुर्गापुर समान रेट बना हुआ है बयालीस हज़ार आठ सौ पे। वहीं मुंबई बात कर ले आज के ताज़ा अपडेट में तो चौवालीस हज़ार भाव बना हुआ है, पाँच सौ रुपये इसमें गिरावट है। वहीं बात करें दोस्तों इसके बाद मुंबई के बाद मंडी गोविंदगढ़ तो रहा पैंतालीस तीन सौ पे, तीन सौ रुपये यहाँ पे आज तेजी है। हैदराबाद में पाँच सौ रुपये तक गिरावट, तैंतालीस छः सौ कीमत है। वहीं भिवाड़ी जो रहा चौवालीस सात सौ पे, आठ सौ रुपये यहाँ भी गिरावट है। इंदौर में तो बारह सौ रुपये तक आज गिरावट देखने को मिल रहा है इंगोट में। वहीं बात कर लेकर जम्मू, तो जम्मू का जो प्राइस रहा पैंतालीस पाँच सौ पे, हालांकि यहाँ दो सौ पे उछाल है। तो इसके बाद बात करते हैं टीएमटी बार्स का, जिसमें अच्छा खासा गिरावट है। जी हाँ, आज के दिन में टीएमटी बार्स का जो प्राइस रहा उसमें अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला है। जी हाँ दोस्तों, बात करते हैं टीएमटी बार्स का जो प्राइस रहा आज के दिन में, रायपुर सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पे एक हज़ार रुपये तक गिरावट, दुर्गापुर जो रहा सैंतालीस हज़ार रुपये पे और यहाँ दो सौ रुपये गिरावट है। राउरकेला में भी पाँच सौ रुपये तक गिरावट देखने को मिला है, छियालीस पाँच सौ प्राइस बना हुआ है। मंडी गोविंदगढ़ जो रहा आज के दिन में पैंतालीस नहीं बल्कि पचास तीन सौ पे है, तीन सौ रुपये सस्ता जरूर हुआ है। हैदराबाद भी पाँच सौ रुपये तक सस्ता हुआ है, अड़तालीस पाँच सौ प्राइस है। वहीं अहमदाबाद इक्यावन तीन सौ पे है, पाँच सौ रुपये यहाँ भी सस्ता देखने को मिल रहा है। कोलकाता बात करें तो सैंतालीस हज़ार रुपये बना हुआ है, दो सौ रुपये गिरावट है जरूर। बेंगलोर इक्यावन पाँच सौ पे है, दो सौ रुपये यहाँ भी सस्ता है। दिल्ली जो रहा आज के दिन में इक्यावन हज़ार रुपये पे बना हुआ है टीएमटी बार्स बारह एम एम। तो इसके बाद पुराना लोहा ऑयल स्क्रैप का बात करते हैं तो पुराना लोहा में भी गिरावट आज जारी है। मुंबई रहा पैंतीस हज़ार रुपये पे, पाँच सौ रुपये सस्ता जरूर यहाँ आया हुआ। मंडी गोविंदगढ़ में एक सौ रुपये सस्ता के साथ तैंतीस हज़ार छः सौ पे है। हैदराबाद तैंतीस हज़ार प्राइस देखने को मिल रहा है, पाँच सौ रुपये तक सस्ता जरूर यहाँ भी है। बात करते हैं इसके बाद जयपुर, तो जयपुर रहा छत्तीस चार सौ पे, यहाँ भी पाँच सौ रुपये आज गिरावट है। भिवाड़ी जो रहा इकतीस दो सौ पे, आठ सौ रुपये यहाँ आज के दिन में गिरावट है। इंदौर में भी एक सौ रुपये आज सस्ता देखने को मिल रहा है, पैंतीस पाँच सौ प्राइस है। भावनगर पुराना लोहा छत्तीस हज़ार रुपये पे है, पाँच सौ रुपये यहाँ भी गिरावट देखने को मिल रहा है। गाजियाबाद रहा अड़तीस हज़ार रुपये पे, यहाँ भी एक सौ रुपये सस्ता जरूर हुआ है। वहीं बात करें अगर जलना तो पैंतीस आठ सौ पे है, दो सौ रुपये यहाँ आज के दिन में गिरावट है। वहीं बात करते हैं इसके बाद जी हाँ वायर का ताज़ा अपडेट, तो वायर का जो अपडेट रहा दोस्तों जी हाँ उसमें कल भी जो है एक हज़ार रुपये तक फट्टन में गिरावट था, लेकिन आज के दिन में बात करें तो इसमें कहीं ना कहीं रायपुर का जो five point five M M wire rod है इसमें तीन सौ रुपये सस्ता जरूर देखने को मिल रहा है, सैंतालीस हज़ार प्राइस बना हुआ है। रायपुर जो रहा बारह जी एच बी वो है उनचास पाँच सौ पे, यहाँ भी तीन सौ रुपये सस्ता देखने को मिल रहा है। रायपुर जो अठारह जी बाइंडिंग रहा वो रहा आज के दिन में जो है माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे प्रिंट जो है गलती है, लेकिन यहाँ पे जो है इसमें भी सस्ता देखने को मिला, तीन सौ रुपये गिरावट है। दुर्गापुर जो रहा यहाँ पे five point five M M छियालीस आठ सौ पे है, दुर्गापुर बारह जी एच बी रहा अड़तालीस आठ सौ पे। वहीं बात कर ले अगर दुर्गापुर बीस जी बाइंडिंग जो रहा छप्पन हज़ार रुपये पे है। Jalna five point five M M wire rod जो देखने को मिल रहा है तिरपन हज़ार रुपये पे बना हुआ है। तो इसके बाद बात करते हैं जी हाँ पाइप का ताज़ा अपडेट। तो पाइप का जो अपडेट रहा उसमें कहीं ना कहीं आज के दिन में रायपुर का जो मटेरियल उसमें एक हज़ार से लेकर चौदह सौ रुपये तक गिरावट देखने को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, वो पाइप के अपडेट में। वहीं स्ट्रक्चरल मटेरियल में जी हाँ गिरावट आज के दिन में भी है। एंगल चैनल बीम पत्ती राउंड बार स्क्वायर बार और पतरा, जी हाँ पतरा में भी आज गिरावट जारी जरूर देखने को मिल रहा है और आने वाले समय में भी हल्का सा गिरावट देखने को मिल सकता है मार्केट में। फिलहाल के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए।